महसाना जिल्ला पंचायत कचेरीना संकुलमा सरदार वल्लभाई पटलनी प्रतिमाने बे वर्ष थी कपड़ाना आवरण थी ढाकवामा आविशे बे वर्ष अगाव जिल्ला पंचायत कचेरीनु रिनोबेशन करीने कचेरीने सर्दार पटेल नाम साथे जोडवामा आविहती आ समय जिल्ला पंचायत कचेरी संकुल मा सर्दार पटेलनी प्रतिमा मुखवामा आविहती परंतु त्यार बाद कौन जाने नेताओने सरदार पटलनी प्रतिमानू अनावरन करवानों समय मढ़यो नथी लोकंडी पुरूष्णी प्रतिमा धंकायली हालत मा होवा थी महसाना सरदार पटल सेवादडना युवानोय प्रतिमानू अनावरन करवा जिल्ला पंचायत ने बै दिवस नू अल्टिमेटमा प्यूशे अने जो अनावरन नहीं करे तो सर्दार पटेल सेवादड़ना युवानोई जाते अनावरन करी देवानी चिमकी उच्चारी शे अमें बै दिवस नू अल्टिमेटर आपिये शी है 4 सप्टेंबर 2010 नारूज महसाना जिल्ला पंचायत कचेरी नू रिनोवेशन करी ने कचेरी ने सर्दार पटेलना नाम साथे जोड़वामा आवी हती शहरी विकास मंत्री नितिन भाई पटेलना अध्यक्ष स्थाने योजायला नाम करण विदी समाहरोदर्म्यान पंचायत मंत्री नरूतं भाई पटेलना हस्ते जिल्ला पंचायत कचेरी ने सर्दार पटेलना नाम साथे जोड़वा मावी हती अने तेनी गवाही पूर्ती तकति पढ़न लगावा मावी शे तेम छता जिल्ला पंचायत प्रमुग फक्त 6 मास थी प्रतिमार धंकायली होवानू कही रह्या छे जोके विवाद बाद सत्ता धेशो ए टूक समय माज अनावरन करवानी खात्री आपी छे महसाणाना मोधेरा सरकल ने थोड़ा दिवसो पहला नानू करवाना बहाने मार गने मकान विभाग तेमज नगर पाली का ध्वारा सरदार पटलनी प्रतिमाने नुक्षान करवामा आविवतू तेथी सरदार पटल सेवादढना युवानोय सरकल तोड़वा सामे विरोध करीने कामगिरी अचकावी दिवती तेवामा जिल्ला पंचायत कचेरी संकुल मा प्रतिमाना अनावरान बाबते युवानोय चिमकी आपता राजकिया चर्चाए जोर पकडियुशे कैमेरामेन अर्विंद परजापती साथे सुरेश वनोल वी टीवी महसाना